पंजाब के होशियारपुर में रैली के दौरान ही सोमवार को Congress नेता Rahul Gandhi ने Modi सरकार पर जोरदार हमला बोला है। उन्होंने नोटबंदी और काले धन पर और भ्रष्टाचार के मुद्दों पर भी केंद्र को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि 700 किसान शहीद हो गए। उन्होंने कहा कि पीएम की अपने भाषण के दौरान रोजगार की बातें क्यों नहीं करते हैं और Rahul Gandhi ने आगे कहा कि पीएम ने युवाओं को ही रोजगार देने का वादा किया था, लेकिन वो अपने वादे पर खड़े नहीं हैं। और इसके साथ ही कहा कि तीन नए कृषि कानूनों का अपने भाषण में जिक्र करते हुए केरल के वायनाड से सांसद Rahul Gandhi ने यह भी कहा कि किसानों के लिए ही काले कानून लाए गए थे जिसे वापस लिया गया। Rahul Gandhi ने आम आदमी पार्टी पर भी जमकर निशाना किया है। उन्होंने कहा कि आम आदमी पार्टी मोहल्ला क्लिनिक की बात करती है। सबसे पहले मोहल्ला क्लिनिक शीला दीक्षित ने बनाया और कोरोना में ही मोहल्ला क्लिनिक का बुरा हाल था, हजारों लोग सड़कों पर मर गए। और इसके साथ ही अगर व्यवस्थाएं, जो स्वास्थ्य व्यवस्थाएं थी वो अच्छी कर दी तो दिल्ली में ही यूथ Congress सिलेंडर लिए क्यों घूम रही थी। और उन्होंने आगे ये भी कहा कि पंजाब संवेदनशील राज्य है, यहाँ शांति की जरूरत है, शांति को बचा कर रखा जाता है, Congress शांति कायम रखना चाहती है। समाजवादी पार्टी ने यूपी विधानसभा चुनाव के लिए चल रहे दूसरे चरण के मतदान में BJP पर गंभीर आरोप लगाए हैं। सपा का आरोप है कि सहारनपुर जिले की ही बेहट विधानसभा के बूथ संख्या 170 पर साइकिल का बटन दबाने पर वीवीपैट में ही क-, से कमल की पर्ची निकल रही है। वहीं जिन महिलाओं को कम दिखाई देता है उनकी जगह वहां तैनात अधिकारी खुद वोट डाल रहे हैं। इसके अलावा बूथ संख्या 403 पर कई मुस्लिम महिला वोटरों को यह कहकर वापस कर दिया कि आपका वोट पड़ चुका है। समाजवादी पार्टी ने इस मामले की चुनाव आयोग से शिकायत भी की है और पार्टी ने आयोग से ही बूथ संख्या 170 की ईवीएम मशीन को दब-, बदलकर ही निष्पक्ष मतदान करने की भी अपील की है। इसके साथ ही आपको बता दें कि इसके अलावा बूथ संख्या 377 और 403 के मतदान कर्मियों को हटाने की शिकायत चुनाव आयोग से की है। दूसरी तरफ सपा के ने ही शाहजहांपुर में विधानसभा क्षेत्र 136 ददरौल में ही तैनात पुलिसकर्मियों पर वोटर्स से जबरन BJP के पक्ष में वोट कराने का आरोप लगाया और सपा के मुताबिक थाना सोहरामऊ के प्रभारी निरीक्षक ने ही वोटर्स से ऐसा न करने पर फर्जी मुकदमा भी फंसाने की धमकी भी दी है।
हर चरण के साथ ही उत्तर प्रदेश में चुनावी पारा बढ़ता ही जा रहा है। झांसी में गृह मंत्री अमित शाह ने समाजवादी पार्टी और उसके अध्यक्ष अखिलेश यादव पर जमकर हमला बोला है। अमित शाह ने कहा कि जब अखिलेश यादव का राज था, तब भुखमरी और सूखे के कारण ही 200 किसान मारे गए थे। 300 से ज़्यादा आत्महत्या के मामले आए थे। जब बीजेपी सत्ता में आई तो उसने इंडिया, इजरायल, बुंदेलखंड और वाटर प्रोजेक्ट शुरू किया और ताकि पानी की समस्या को दूर किया जा सके। उन्होंने अखिलेश यादव पर आरोप लगाते हुए कहा कि जब लूट का पैसा पकड़ा जाता है, तब सपा सुप्रीमो के पेट में दर्द होता है और समाजवादी पार्टी के परफ्यूम बिजनेसमैन के यहाँ रेड के हिसाब से ही बेहिसाब कैश पकड़ा जाता है। और अखिलेश यादव ने कहा, ये राजनीतिक छापेमारी है। चलिए मान लेते हैं कि ये राजनीतिक छापेमारी है, लेकिन आपका उस बिजनेसमैन से क्या संबंध है? अमित शाह ने कहा कि उत्तर प्रदेश में पहले ही सरकारों में कुछ ही घंटे बिजली आती थी, बीजेपी सरकार में 20-24 घंटे तक ही बिजली आ रही है। और झांसी में ही अमित शाह ने कहा कि मुख्तार अंसारी सपा की सरकार में जेल के बाहर था, आज वो जेल के अंदर है। आज वो जेल के अंदर से चुनाव लड़ रहा है और चुनाव लड़ाने वाले से भी उसकी उतनी ही गहरी दोस्ती है कि जेल में बंद व्यक्ति को भी उन्होंने टिकट दिया है। धर्म के नाम पर जहर घोलने वाले आज़म खान भी जेल में है।